Hey guys, welcome to our channel learning programming पे। ये css tutorial का टेंथ वीडियो है। तो गाइस इस वीडियो हम देखने वाले हैं सीएसएस की मिन एंड मैक्स हाइट क्या होती है। तो आइए इसका एग्जांपल हम देखते हैं। जैसे कि पिछली वीडियो हमने देखा था कि एक हम लोग कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं, जो हमारे पास पहले मैंने बनाया था कि इसमें हाइट और विड्थ हमने ली थी। तो जो ये इसकी जो बॉर्डर हमने ली, जो डिव है उसको ओवरफ्लो कर रहा था, उसकी जो हाइट थी वो जब उसमें ज़्यादा हो जा रहा था तो उसको ओवरफ्लो कर रहा था। तो इसमें हम कैसे इसकी जो हाइट है और इसको कैसे लगाएंगे मिन और मैक्स को। तो यहाँ पर क्या करना है आपको, जो हाइट है, ठीक है, सपोज सपोज दैट जो हमारा पहले का जो भी दिया है, ये सारी चीज़ें मैं पैराग्राफ को कट कर देता हूँ, ठीक है। इसके बाद आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक मैं इसको बैक कर देता हूँ और फाइल को सेव करने के बाद इसको रिफ़्रेश करते हैं हम, ठीक है। यहाँ पर रिफ़्रेश करने के बाद क्या है, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं जो भी ये चीज़ें हैं। तो यहाँ पर आपने देखा कि जैसे कि ये हमारी फ़ाइल है, अब इसमें जो भी नीचे जो कम से कम इसकी जो हाइट है वो कम से कम तीन थ्री हंड्रेड तो होनी चाहिए कम से कम। तो अगर इसमें जो पैराग्राफ्स चाहे यहाँ तक हो चाहे यहाँ तक हो, वो गैप इसकी जो हाइट है डिव की वो थ्री हंड्रेड हो। अगर इसमें टेक्स्ट ज़्यादा हो जाए तो उसकी हाइट बढ़ जाए। तो ये मिनिमम हाइट हम लेते हैं इसमें। तो यहाँ पर क्या करना पड़ेगा आपको, मिन हाइट लेना पड़ेगा और यहाँ पर इस तरह से लिखना पड़ेगा मिन हाइट। फाइल को सेव करके एक बार हम ब्राउज़र पर रिफ्रेश करते हैं, देखते हैं कोई आउटपुट आता है। जी हाँ, यहाँ पर कुछ इसमें कोई रिफ्रेश चेंज ही नहीं होगी। अब इसमें हम इसके जो भी पैराग्राफ्स है इसको हम बढ़ाते हैं। सपोज दैट मैं इसको कॉपी करूँगा यहाँ से, यहाँ से कॉपी करने के बाद यहीं पे मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो इसको मैं दो बार से कर दिया, एक बार और कर देता हूँ इसको। तो फाइल को सेव करने के बाद इसको रिफ़्रेश करता हूँ मैं, देखते हैं। अभी मैं दो बार से इसको और रिफ़्रेश कर देता हूँ। यहाँ से कॉपी पेस्ट एक बार और, और इसको एक बार मैं और कर देता हूँ ताकि आपको क्लियर सारी चीज़ें हो जाए। अब देखते हैं क्या होता है इसमें। जब जैसे ही ये ज़्यादा होगा, देखिए इसकी हाइट बढ़ गई है। पहले क्या था कि इसकी हाइट थ्री हंड्रेड थी, लेकिन अब ज़्यादा हो चुकी है क्योंकि ये मेन हाइट ले रहा है। मैक्सिमम मिनिमम हाइट जो है उसकी तो लेना ही पड़ेगा उसको। अब इसमें ओवरफ्लो नहीं होगा, वो ऑटोमेटिक जितना भी दे सकते हैं आप वहाँ पे देना चाहते हैं। लेकिन कभी आप इसमें एक और कंडीशन लगा सकते हैं कि इसमें अगर आप इसकी जो मैक्सिमम हाइट वो भी देना चाहते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पर दे दिया कि मैक्स मैक्स हाइट यहाँ पर लगाते हैं। तो मैक्स हाइट में क्या होगा कि जैसे कि मैंने 500 दे दिया, ठीक है, 500 पिक्सल से ज़्यादा उसका ड्यू नहीं जाना चाहिए जो भी इसकी बॉर्डर है, ठीक है। तो ये भी कंडीशन हो सकती है, मिनिमम तो उतना होना चाहिए लेकिन कम से कम उतना भी हो जाए। तो अभी उतना ही है, 500 है। अगर इसमें थोड़ा सा पैराग्राफ को हम बढ़ाते हैं, देखते हैं क्या होता है। ये इसको कॉपी करेंगे हम और यहीं पर हम पेस्ट कर देते हैं। अब देखते हैं इसमें क्या कुछ चेंजिंग होती है कि नहीं। यहाँ पर आप देख रहे हैं जब इसमें हमने कवर इसको किया था तो ये जो चीज़ें हैं इसकी हाइट अब ज़्यादा हो जाएंगी। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं 500 यहाँ तक क्लियर हो रहा है, यहाँ तक जब 500 हो जाएगा उसकी हाइट जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसकी हाइट जो हमने दी थी मैक्स हाइट, इससे ज़्यादा अगर वो हम टेक्स्ट उसमें डालेंगे तो वो ओवरफ्लो कर जाएगा। और अगर ये चीज़ हम कंडीशन नहीं लगा सकते हैं, आप जितना भी डालना चाहते हैं तो मिन हाइट हम इसको लगा सकते हैं और इसमें जितना भी आप करना चाहते हैं उसमें जो भी आप मैसेज देना चाहते हैं उसमें डाल सकते हैं। तो इस तरह से यूज़ करते हैं min height and max height. अगर इसमें कोई प्रॉब्लम है, कोई डाउट है तो मेरे कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएं। गाइस अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि ऐसे ही वीडियो हम लाते रहते हैं जो आपको नोटिफिकेशन में मिलती रहे।